कि वेन डाउट टेल दे टूथ ऐसा मार्क ट्वेन ने कहा है कि टूथ के बारे में मैं आज वर यह वीडियो में आपको और कुछ जान करें देने वाला हूं ताहिए आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर मैं मनोविकार सेक्स रोख संवोहन तता है वेसनमुक की तगए हूँ महाराष्ट में अकोला मुंबई नागपुर पुने यह हमारे हॉस्पिटल्स है सबके लिए मानसिक स्वास्त है और वेसनमुक्त भारत यह हमारा मिशन है लोग हमारे हॉस्पिट्स में अकोला में आते है ऑनलाइन टेलीफोन कंसल्टेशन करते हैं उनके बिमारी के बारे में और अपने-अपने प्रॉब्लम जे हो सवाल कर लेते हैं काफी सारे लोगों को ठुथ के बारे में या जूड बोलने के बारे में संद्धर हे रहता है उनको रहता है कि मैं यह सच बोल दू़ँ तो काफी नुकसान हो जाएगा कि यदि मैं कहीं सच भूँ यदि मैं मतलब सत्य ना बुलू, सत्य बोलू हूँ तो problem आएगा यदि मैं सत्य बोलू तो लोगों को uncomfortable लगेगा उनको ठीक नहीं लगेगा उनको शायद गुसा आजाएगा या उनके feelings हड हो जाएगे इसलिए लोग चापलूसी करते है सिधी बात नहीं करते सत्य नहीं बोलते सच्ची नहीं बोलते जूट बोलते रहते है और जूट बोलने में होता क्या है एक्चुली बहुत energy जूट बोलने को लगती है क्योंकि सत्य बोलने को energy लगती नहीं truth में क्या है कि जब आप truth बोलते है तो actually जब आप truth मालूम पड़ते है आपको तो आप reality से deal कर सकते हो कि वास्तों में है क्या यह तो भी होता क्या है कि truth मालूम भी नहीं है तो आप imagination में कुछ तो भी कर रहे एक hope है कुछ तो भी आश्या है उसमें कुछ तो भी कर रहे जो भी हो जाएगा या कुछ तो भी अपने को manipulate करना पड़ेगा जुगार जमाना पड़ेगा जूट बोलने के लिए कुछ तो भी और करना पड़ेगा लब काफी सारी बाते करनी पड़ती है यदि सत्य को छुपाने का या जूट बोलने का है तो एक्चुली जब हम सत्य बोलते है सच्चा ही बोलते है तो हम free हो जाएंगे energy एक्दम real हो जाएगे जब सत्य बोलते हैं तो हमारी energy एक्दम free हो जाएगे क्शुट बोलने में या छूपाने में बहुत टाकत लगती है हमको याद रखना पड़ता है कि मैंने जूटा क्या बोला है बार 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 याद रखना पड़ता है और एक जूट बोलने के लिए फिर और पचास जूट बोलने पड़ते हैं और वो पचास जूट खुल जाएंगे इसलिए उसमें बहुत ताकत लगा कि काम करना पड़ता है जब उसमें अपने एनरजी जा रही है तो आप नया काम क्या करेगे नई creativity क्या करोगे नया कहां समय लगाओगे अपने उपर कब काम करोगे सब काम लगता है कि बैस छूपाना कैसे और जो गलत बोला है जो जूट बोला है वो कभी बाहर ना आ जाए उसके उपर energy लगाते जाना जब लोगों ने सत्य बोल दिया एकदम साफ सुद्रा clear बोल दिया truth बोल दिया सच्चा ये बोल दिया तो लोगों के काफी सारे problems ही ठीक हो गए लोगों के migraine ठीक हो गए लोगों के pate के problem 55 अस्ता के problem बिल्कूल ठीक हो गए irritable bowel syndrome जैसे पेट में ढकार आना पेट में असीडिटी पेट फुलना, लेक्टरीन साफ ने होना लेक्टरीन को बार बार जाना ऐसे काफी सारे असीडिटी है काफी सारे पेट के प्राप्लिम ठीक हो गया लोगोंका डेपरेशन ठीक हो गया लोगों को एक तुम अलाई उने सा गया मतलब ऐसा जीवन जीने का उनको आनन्दा रहा है ऐसा उनको लगा उनको ऐसा लगा कि अपन बहुत यंग हो गए बहुत जवान हो गए जो मोटे लोग थे होंने काफी सारा वजन अपना कम कर दिया अप याप क्योंकि जो उनको एनर्य लग रही थी वो जूटा बतान बतलब जूटा जो है चुपाने के लिए और सच्चा ही चुपाने के लिए कि सच्चा ही नहीं बोलना है जूटा बोलने का जूटा बोलने के लिए फिर काफी और जूट बोलने का है और जूटा मतलब छुपाने का है जूटा बोल रहे हैं यह चुपाना पड़ता है कि जूट बोल रहे हैं ऐसा बताना पड़ता है कि यह सत्य है बोल रहे हैं अंदर से जूट बाहर से बोल रहे हैं उसके बहुत ताकत लगती है तो आज से आप पक्कात है कर लो जो भी है वो तुरुथ बोलेंगे, सच्चा ही बोलेंगे और टुथ शेल सेट यू फ्री आप जब टुरुथ बोलेंगे तो आपको दिमा को कोई लोड़ी आएगा नहीं मसत आपको नहीं ना दे जाएंगे लोगों से आपके संबन अच्छे रहेंगे हो सकता है कि टेंपररीली बहुत थोड़े समय के लिए हो सकता है कि कहीं कोई घुसा हो जाए कहीं किसी को बुरा लगे कोई अनकमफर्टेबल हो जाए मगर चलता है टेंपरी हो जाएगा मगर जब लोगों को मालूम पड़ेगा कि आदमी सत्य बोलता है तो आपके बारे में लोगों के मन में अधर बढ़ जाएगा तो ये काम आपको आसे करना है कि टूथ बोलने का है आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूद शेर करो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, बेल आयकोन आते उसके पर क्लिक करो, ताकि हमारे वीडियो की नडिजन आपको सबसे पहली बार आ जाएगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवात थैंक्यू फेरी मच्छ झाल